पाकिस्तानी एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री की बात की जाए तो आजकल एक सोशल मीडिया के ऊपर नई जंग छिड़ चुकी है। Sara Raza khan ने एक ऐसी स्टेटमेंट दी है जिसकी वजह से उनकी और aima Baig की टसल हो रही है। Sara Raza khan एक शो में शिरकत की उन्होंने और उनका कहना था कि अगर तो ऑटो ट्यून का ऑप्शन निकाल दिया जाए तो वे नहीं समझती कि aima Baig एक सिंगर हैं। मज़ीद उन्होंने कहा कि आप जब एक रोल में किसी को कास्ट करते हो, या तो आप मूवी स्टार में उन्हें देखते हो, या तो आप एज अ मॉडल देखते हो या एंटरटेनर देखते हो, तो हर किसी का अपना किरदार होता है, हर कोई अच्छे से गाना नहीं गा सकता। इसके जवाब में aima Baig ने एक वीडियो अपने इंस्टाग्राम के ऊपर पोस्ट की और उसमें देखा जा सकता है कि वो खुद से गा रही हैं, कोई ऑटो ट्यून नहीं है, कोई भी उनके पास इंस्ट्रूमेंट भी नहीं है, वो बिल्कुल रॉ गा रही हैं। और फिर aima Baig की हमायत में बहुत सारे और भी फनकार जो हैं एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री के और बहुत सी एक्ट्रेसेस, बहुत से म्यूजिशियंस उनकी हमायत के लिए खड़े हो गए और उनका ये कहना था कि aima Baig जो हैं वो पाकिस्तान का सबसे अच्छा टैलेंट उनको कहा जा सकता है कि आजकल aima Baig की जो आवाज़ है उसमें एक अलग किस्म का जादू है। और बहुत से लोगों ने इन दोनों वीडियोस को साइड बाय साइड शेयर भी किया है। Sara Raza khan जिस वीडियो में तनकीद का निशाना बना रही हैं aima Baig को, वो भी पोस्ट की है और फिर जो aima Baig ने खुद से गाना गाया है उसको भी रीशेयर किया जा रहा है। और अब एक जंग छिड़ चुकी है क्योंकि कुछ लोग Sara Raza khan की साइड ले रहे हैं, कुछ लोग aima Baig की साइड ले रहे हैं और कुछ लोगों का ये कहना है कि आप अगर खुद एक सिंगर हैं तो आपको एक और फीमेल सिंगर की इस तरह लेग पुलिंग नहीं करनी चाहिए। जी व्यूअर्स, आपका क्या ख्याल है इस लड़ाई के बारे में? नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा।